लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले आपके अपाटमेंट में भी अगर कोई दर्वाजा ऐसा है जो काफी समय से खोला नहीं गया है तो आपके लिए ये खबर काम की हो सकती है पैरिस में 1949 में जब नाजियों ने अटाइक किया था तब वहां रहने वाले कई लोग घर छोड़ कर भाग गए थे इन में से ज्यादतर लोग बाहर ही सेटल हो गए और कभी लोट कर नहीं आए सेकेंड वर्ड वर के बाद इन घरों के बारे में भुला ही दिया गया लेकिन एक परिवार सालों बाद वापस पैरिस लोटा और जब घर का दरवाजा खुला तो सभी की आँखें खुली रहेगी पैरिस में रहने वाली मैडम डी फ्लोरियन ने जब नाजियों के डर से घर छोड़ा था तब वो मातर 23 साल की थी जान बचाने के लिए वो उस जगह चली गी जहां नाजियों का डर नहीं था उनका वापस पैरिस जाने का कोई एरादा नहीं था 2010 में जब फ्लोरियन की मौत हुई तब उनके परिवार को पता चला की पिछले 70 सालों से फ्लोरियन पैरिस के अपने घर का रेंद भर रही थी फ्लोरियन की फैमिली ने सालों से बंद अपने घर के दरवाजे जब खोले तो सभी हैरान रह गए घर के अंदर बेशकीनती चीजें जैसे पेंटिंग्स और उस दौर के सामान भरे थे जिनकी कीमत अब लाखों करोडों में थी ख्लोरियन का मेकप किट अब इंटेज बन चुका था और क्रीम और प्रुशन से भरा था इसके अलावा कई बेश कीमती पेंटिंग्स घर की धीवारों की शोभा बढ़ा रहे थे ख्लोरियन की फैमिली ने अपने इस पुराने घर की कई समान की नेलामी की इन में से एक पेंटिंग को 21 करोड से भी ज्यादा में बेचा गया सालों से बंद घर के दरवाजे किसी की किसमत खोल देंगे इसकी जानकारी कहा किसी को थी